शालिमार बाग में बाड़ नमबर 62 की निगम सीट पर उपचुनाब होना है इसके मद्दे नजर सरगमियां तेज हो गई हैं इसी के मद्दे नजर आज शालिमार गांफ से लेकर हेदर पुर तक एक पद्यात्रा कॉंग्रिस त्वारा निकाली गई दिल्ली प्रदेश कॉंग्रिस के अध्यक्ष अनिल चौधरी के अलावा इस पद्यात्रा में कॉंग्रिस के इस जिले में विधान सवा और चुनाव लड़ रहे दो पूर्व पृत्याशी भी शामिल थे साथ ही बड़ी संख्या में कॉंग्रेस के कारिकरता इखटा हुए और विजेपी और से आम आदमी पार्टी को दिल्ली में फेल रहे कूडे का जिम्मदार बताते हुए पध्यात्रा निकाली इनका कहना था कि ये पध्यात्रा उनकी विजेपी और आम आदमी पार्टी की पोल खोल पध्यात्रा है लेकिन कहीं न कहीं यहां होने वाले उपचुनाव की तैयारी है वैसे तो दिल्ली में नगर निगम की मुख्य चुनाव करीब एक साल पहले ही होना है लेकिन उपचुन और आम आदनी पार्टी और विजीपी एक दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं। ऐसे में कॉंग्रिस का अनुमान है कि उन्हें इससे फायदा होगा। और जनता भी इन दोनों पार्टियों से तंगा कर निगम में कॉंग्रिस का आप्शन अपना सकती है। इस कारण कॉंग्रि हैं ये जो सरकारे हैं दिली में खास तारसे 14 साल हो गएं मसीडी बारबाद कर दिया। चौदा साल में दिली की एमसीडी को जो विश्व के अंदर और देश के अंदर अच्छी मजबूत मेंदा कर दिया है। आज आरोप लगाते हैं कि हमें बारा सो क्रोड रूपे ने दिये अरे बारा सो क्रोड रूपे छोड़िए पहले ये बताईए कि करमचारी सब्सक्राइब बैठे हैं तो यही बात लेकर के सड़कों पर हमाएं और यह जंता का फीड़बेक था जनता इनको जबाब देना चाहती है पांच वार्ड पे बाइच अलेक्शन है इन पांच अलेक्शन से M.C.D. अमीर नहीं हो जाएगी भाजपा जीतने से इन पांच चुनाब जीतने के बाद कोई मुख्य मंतरी दुबारा नहीं बैठ जाएंगे वो अरड़ी मुख्यमंत्री हैं, जनता ने मन बनाया है, ये जनता इनको हराएगी और इनसे सवाल पूछेगी, और वही सवाल पूछवाने के लिए आज हम रोड में गूम रहे हैं, हमारे तमाम सिर्स नित्त्व हैं, कारे करता है, हमारी बेहने हैं, और आम जनमानस है, जो ये नहीं सुन रहे हैं, उनको सुनवाने के लिए इनके कानों में आवाज डानने के लिए, बोल खोल का निकरम हमने आसके सुरूख, अब्यान जो छेड़ा था देश के परधान मंत्री का बयान, जिस तरह से नमामी गंगे खतम हो गया, वैसे ही स्वच भारत और स्वच द दिल्ली का भी सपना खतम हो गया है, आज दिल्ली के चैगां हो, सड़के हो, अर्बन एरिया हो, हर जगा कोड़े के धेर लगे हुए, आज मैं सुबह तरलोगपुरी में था, वो बालमी की बस्ती वो खबरमचारियों की बस्ती है, जो खुद दुनिया का कुड़ा उठा क करके कुड़े दान तक ले जाते हैं, आज उनकी बस्तीयों में गंधकी और बिमारी फ्रैल रही है, यही कानने की हम जवाब मांग रहे हैं कि आपने 14 वर्स के अंदर आखिर दिल्ली को आपने बढ़ाल कर दिया, दिल्ली को आपने खतम कर दिया, यही हम प्रस्म कूछ रह है, उसके विरोध में और एक जन जागरन के रूप में, आज हम यहां शालिमार बाग के शेतर में, मानिया अजक्स श्रियानेल जी के नेतरत में, कॉंग्रेस सबी जो कॉंग्रेस विचारदारा के हमारे नेता हैं, वो यहां पहुचे हैं, और लोगों को यह जागरूप कर करने के लिए कि कॉंग्रेस ही एक मातर विकल्प है, आज जिस तरीके की नूरा कुस्ती, आम आदिन पार्टी और भारते जनता पार्टी के अंदर चल रही है, उसका पोल खोलने के लिए, और दिल्ली में व्याप, जितनी भी परेशानी हैं, उसके बारे में लोगों को जा जानाने का काम किया है, लेकिन जैसा मैंने कहा है कि गूंगी और बहरी सरकार है, और इसको किसी भी work के लिए किसी भी समाच के किसी भी ऐसे work के लिए कोई चींता नहीं है, लिहाजा अब समय आ गया है कि बदलाव की ओर दिल्ली को इकॉंग्रेस देख रही है, डिली के लो बारी ओम